नमस्ते, केम छो और स्वागत है आप सभी का आप ही के अपने YouTube channel without any doubt पे, और मैं हूं khushali. तो आज का जो वीडियो है ये हमारा टेंसेस का part 6 है। पार्ट 1 टू 5 में हमने present indefinite tense, present continuous tense, present perfect, present perfect continuous, past indefinite tenses को डिस्कस किया था। तो अगर आपने आगे की videos को नहीं देखा है, अगर आप देखना चाहते हो तो उसकी मैंने एक पूरी प्लेलिस्ट क्रिएट कर रखी है जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एंड कमेंट बॉक्स में मिल जाएगी, तो वहाँ पे जाके आप देख सकते हो। तो आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे past continuous tense, जिसमें हम थोड़ा सा बेसिक से शुरुआत करेंगे। यानी कि सबसे पहले हम देखेंगे कि past continuous tense का यूज़ कहाँ पे किया जाता है और इसमें जो है कि सेंटेंस का स्ट्रक्चर हमारा क्या रहेगा। उसके बाद में हम थोड़ा सा advance level पे जाएंगे, यानी कि competitive exams के पॉइंट ऑफ व्यू से जितनी भी इंपॉर्टेंट rules होंगे मैं कोशिश करूंगी कि वो सारे के सारे rules यहाँ पे कवर अप हो जाए। तो इस वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखिएगा। चलिए हम शुरू करते हैं। सबसे पहले हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि past continuous tense का यूज़ कब किया जाता है। तो देखिए, to show a task in continuation in the past, ठीक है। ये देखिए, पास्ट में कोई भी एक्टिविटी है जो कि कंटिन्यूएशन में थी, उसको दिखाने के लिए हम past continuous tense का यूज़ करते हैं, ठीक है। पास्ट में कोई एक्टिविटी कंटिन्यूएशन में थी, उसको दिखाने के लिए इसका हम यूज़ करेंगे। अब यहाँ पे देखिए सेंटेंस का स्ट्रक्चर क्या रहेगा, तो सब्जेक्ट के बाद होगा वॉज और वेयर, उसके बाद में होगा वर्ब का फोर्थ फॉर्म, या सिंपली हम कह सकते हैं वर्ब का जो आईएनजी वाला रूप होता है वो यहाँ पे यूज़ होगा, राइट। तो यहाँ पे वॉज और वेयर जो है वो सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग यूज़ होगा। अगर थर्ड पर्सन या सिंगुलर नाउन रहता है तब हम वॉज का यूज़ करते हैं, उसके अलावा हम वेयर का यूज़ करते हैं, ठीक है। तो ये तो बेसिक सी बात है, ये सभी को पता रहती है। तो ये ध्यान में रखिएगा, past continuous tense में होगा was were plus I N G, right. अगर प्रेजेंट कंटिन्यूस होता तब यहाँ पे होता is am are plus I N G, right. तो ये स्ट्रक्चर यहाँ पे फॉलो होगा। अब एग्जाम्पल देखते हैं। तो our first example is when I went there she was cooking. अब देखिए यहाँ पे वॉज कुकिंग यानी कि यूज़ हुआ है हमारा past continuous tense. क्यों यूज़ हुआ है, तो देखिए जब मैं वहाँ पर गया, राइट। तो यहाँ पे देखिए वेंट है तो इतना पता चल गया कि ये एक past tense का सेंटेंस है कि जब मैं वहाँ पर गया, भूतकाल की बात हो रही है, उस वक्त वो क्या कर रही थी, खाना बना रही थी। उस वक्त वो खाना बना रही थी, मतलब उसकी खाना बनाने की एक्टिविटी कंटिन्यूएशन में थी, इसीलिए हमने यहाँ पे past continuous tense का यूज़ किया है। यहाँ पे शी है इसलिए वॉज लगा है, उसके बाद में हमने आईएनजी का यूज़ किया है। तो नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए, They were making jokes when they were in the class, यानी जब वो लोग क्लास में थे, ठीक है। यहाँ देखिए दे वेर इन क्लास, तो यहाँ से हमें पता चला कि ये जो सेंटेंस है past tense का है। तो जब वो लोग क्लास में बैठे थे उस वक्त वो लोग क्या कर रहे थे, तो दे वेर मेकिंग जोक्स, तो उस वक्त उनकी जो जोक्स करने की जो एक्टिविटी थी वो कंटिन्यूएशन में थी, इसीलिए हमने इसको लिखा है past continuous tense में। तो यहाँ पे दे है जो कि एक प्लूरल है सब्जेक्ट हमारा, इसलिए हमने यहाँ पे वेर का यूज़ किया है, उसके बाद में हमने आईएनजी वाला रूप यूज़ किया है, तो ये सेंटेंस भी होगा करेक्ट। तो ये हमने थोड़ा सा बेसिक आपका क्लियर हो गया होगा यहाँ से कि कब past continuous tense का यूज़ होता है और किस तरह का स्ट्रक्चर फॉलो होता है। अब हम थोड़ा सा Advance जाएंगे, यानी इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट जो भी rules हैं हमारे वो अब हम डिस्कस करते हैं। तो रूल देखिए, two task in the continuation at the same time, यानी एक ही समय पे दो टास्क जो है कि कंटिन्यूएशन में है, तब आपको दोनों के दोनों सेंटेंसेस को लिखना है past continuous tense में, ठीक है। यानी एक ही पॉइंट ऑफ टाइम है और उसी वक्त दो टास्क हो रहे हैं और दोनों के दोनों कंटिन्यूएशन दिखा रहे हैं, तब आपको उन दोनों को लिखना है past continuous tense में। तो फर्स्ट एग्जाम्पल देखिए यहाँ पे है, while you were wasting your time on TV, जब तुम अपना समय टीवी देखने में वेस्ट कर रहे थे, I was preparing for examination, तब मैं एग्जाम के लिए प्रिपरेशन कर रही थी। अब देखिए एक ही समय होगा, उसी समय ये एक पर्सन कर रहा है उसका टाइम टीवी देखने में और दूसरा जो पर्सन है वो एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहा है, यानी एक ही समय के अंदर दोनों के दोनों टास्क कंटिन्यूएशन दिखा रहे हैं। इसलिए देखिए फर्स्ट सेंटेंस देखिए वेयर प्लस I N G, यानी ये भी हमारा क्या है Continuous tense है। और यहाँ पे भी देखिए वॉज प्लस प्रिपेयरिंग, यानी दोनों वॉज प्लस I N G, यानी दोनों के दोनों सेंटेंस को हमने लिखा है past continuous tense में। तो ये रूल आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए, while I was reading my sister was making noise, यानी जब मैं पढ़ाई कर रही थी या जब मैं पढ़ रही थी तब जो है कि मेरी सिस्टर क्या कर रही थी, बहुत आवाज़ कर रही थी या नॉइज़ कर रही थी। तो देखिए एक ही समय है, उसी समय एक पर्सन स्टडी कर रहा है और दूसरा पर्सन नॉइज़ क्रिएट कर रहा है, राइट। तो दोनों एक्टिविटी एक ही समय हो रही है और दोनों एक्टिविटी कंटिन्यूएशन में है, इसलिए इसको आपको लिखना है पास्ट कंटिन्यूस में। तो यहाँ पे भी देखिए वॉज प्लस I N G और यहाँ पे भी देखिए वॉज प्लस I N G, तो दोनों के दोनों सेंटेंसेस जो है ये हमारे past continuous tense में है, तो ये सेंटेंस भी होगा हमारा करेक्ट। अब देखिए यहाँ पे भी वही रूल है, two task in the continuation at the same time, यानी सेम समय पे दो टास्क यहाँ पे भी कंटिन्यू होंगे, लेकिन यहाँ पे क्या होगा, एक सेंटेंस में आपको पास्ट कंटिन्यूअस का यूज़ करना है और सेकंड में आपको सिंपली पास्ट इनडेफिनिट टेंस का यूज़ करना है। तो ऐसा क्यों हुआ इस रूल में और उस रूल में क्या डिफरेंस है वो अब यहाँ पे हम समझेंगे। तो देखिए एग्जाम्पल देखिए, वाइल आई वॉज रीडिंग, देखिए यहाँ पे है past continuous tense, यानी जब मैं पढ़ाई कर रही थी I heard the door bell ring, यानी उसी समय मैंने डोर बेल की आवाज़ सुनी। ठीक है, यहाँ पे है हर्ड जो कि है हमारा पास्ट इंडेफिनिट टेंस। अब ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि देखिए वहाँ पे क्या था, दो एक्टिविटी एक साथ चल रही थी, लेकिन यहाँ पे क्या है, एक पर्सन जो रीडिंग कर रहा है वो शायद बहुत पहले से दो घंटे से तीन घंटे से रीडिंग कर रहा होगा और उसके कुछ समय बाद जो है कि डोर बेल की आवाज़ आई है। मतलब दोनों एक्टिविटी साथ साथ नहीं चल रही थी, ये एक्टिविटी पहले से कंटिन्यूएशन में थी और ये एक्टिविटी बाद में हुई है। तो इस तरह के सेंटेंसेस में आपको क्या करना है, जो एक्टिविटी पहले से कंटिन्यूएशन में है, यानी वो पहले से पढ़ रहा था, इसलिए ये एक्टिविटी पहले से कंटिन्यूएशन में है, तो इसको लिखना है आपको past continuous tense में। और ये एक्टिविटी जो है डोर बेल की जो आवाज़ आई है ये थोड़े समय बाद आई होगी, इसलिए इसको आपको लिखना है पास्ट इंडेफिनिट टेंस में। इसलिए यहाँ पे हमने सिंपली वर्ब की सेकंड फॉर्म का यूज़ किया है, इसलिए ये होगा हमारा सेंटेंस करेक्ट। ठीक है, तो ये रूल भी आप ध्यान में रखिएगा। एक और एग्जाम्पल है, व्हेन आई कॉल्ड हिम, जब मैंने उसको कॉल किया, ही वॉज स्टडिंग, वो क्या कर रहा था, स्टडी कर रहा था। अब देखिए ये जो स्टडी कर रहा है वो एक्टिविटी शायद एक या दो घंटे से वो कर रहा होगा, कंटिन्यूएशन में है, लेकिन फिर जो है कि कॉल किया है उसने, राइट, तो थोड़े समय बाद उसका कॉल आया होगा। तो ये दोनों के दोनों एक्टिविटी जो है एक साथ में कंटिन्यूएशन में नहीं थी, इसलिए यहाँ पे क्या है, यहाँ पे हमने सिंपली वर्ब की सेकंड फॉर्म का यूज़ किया है, यानी ये होगा हमारा पास्ट इंडेफिनिट टेंस। और ये जो स्टडी करने की एक्टिविटी है वो कुछ समय से कंटिन्यू होगी, इसलिए इसको हमने लिखा है past continuous tense में। तो ये ही थोड़ा सा डिफरेंस है दोनों rules के बीच में, तो इस पॉइंट को आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट रूल देखिए, stative verbs and possessive verb से रिलेटेड है। तो इस रूल को मैंने ऑलरेडी प्रेजेंट Continuous Tense में भी अच्छे से डिस्कस किया था और वहाँ पे मैंने आपको स्टेटिव वर्ब्स क्या होता है, पॉजेसिव वर्ब्स क्या होते हैं और इसका पूरा मैंने आपको लिस्ट भी दिया था, तो वहाँ पे जाके आप इसको देख सकते हो। तो फिलहाल मैं आपको एक बार ऊपर ऊपर से एक्सप्लेन कर देती हूँ कि जब कभी भी स्टेटिव वर्ब का यूज़ होता है तब कभी भी उसके पीछे हम आईएनजी का यूज़ नहीं कर सकते हैं। या तो फिर पॉजेसिव वर्ब्स का यूज़ किया जाता है पजेशन दिखाने के लिए, यानी कि मालिकी दिखाने के लिए, तब भी हम उसके पीछे आईएनजी का यूज़ नहीं कर सकते। तो ये रूल आप ध्यान में रखिएगा। तो अगर इनके पीछे हम आईएनजी का यूज़ नहीं कर सकते, मतलब कि हम पास्ट कॉन्टीन्यूअस का भी यूज़ नहीं कर पाएंगे, क्योंकि पास्ट कॉन्टीन्यूअस में भी हम आईएनजी का यूज़ करते हैं। तो ये आप ध्यान में रखिएगा। अगर आपको सेंटेंस में स्टेटिव वर्ब या तो पॉजेसिव वर्ब दिख रहा है तब आपको पास्ट कॉन्टिन्यूस का यूज़ नहीं करना है, बल्कि पास्ट इंडेफिनिट टेंस का यूज़ करना है, राइट, यानी वर्ब की सेकंड फॉर्म का यहाँ पे यूज़ होगा। तो फर्स्ट एग्जाम्पल देखिए, I was owing a car two years back. अब दो साल पहले की बात है, मतलब कि ये past tense का सेंटेंस है, इतना हमें पता चला। अब देखिए यहाँ पे वॉज के बाद आईएनजी का यूज़ हुआ है जो कि इनकरेक्ट है, क्योंकि यहाँ पे जो ओन है ना वो मालिकी दिखाने के लिए यानी पोजेशन दिखाने के लिए ही यूज़ हुआ है, तो इसके पीछे हम आईएनजी नहीं लगा सकते। तो इसको हमें लिखना पड़ेगा पास्ट इंडेफिनिट टेंस में। तो ये होगा I own a car two years back. तो यहाँ पे ओन जो है वो वर्ब की सेकंड फॉर्म है, क्योंकि ओन का सेकंड फॉर्म भी ओन ही होता है, राइट। तो ये सेंटेंस होगा करेक्ट। नेक्स्ट देखिए, I had a car two years back, तो यहाँ पे भी जो हैड है ना, ये as a helping verb use नहीं हुआ है, बल्कि यहाँ पे कार के ऊपर पोजीशन दिखाने के लिए ही यूज़ हुआ है कि मेरे पास कार थी, राइट। कार के ऊपर मालिकी दिखाने के लिए ही हैड का यूज़ यहाँ पे हुआ है, तो इसलिए यहाँ पे जो हैड है वो वर्ब की सेकंड फॉर्म है, इसलिए ये सेंटेंस करेक्ट है। लेकिन अगर यहाँ पे होता I was having a car, तब वो सेंटेंस भी इनकरेक्ट होता, क्योंकि हैव के पीछे हम आईएनजी नहीं लगा पाएंगे जब हम उसका यूज़ पोजीशन दिखाने के लिए करते हैं, राइट। तो यहाँ पे ये सेंटेंस करेक्ट है। नेक्स्ट देखिए, I was having lunch when they came, जब वो आए तब मैं क्या कर रहा था, लंच ले रहा था। अब देखिए यहाँ पे हैविंग है फिर भी ये सेंटेंस करेक्ट है। क्यों ऐसा हुआ? क्योंकि देखिए यहाँ पे ये जो हेड है ना, ये मालिकी दिखा रहा है कार के ऊपर, लेकिन यहाँ पे जो हैविंग है वो लंच के ऊपर मालिकी नहीं दिखा रहा है, बल्कि ये दिखा रहा है कि मैं लंच ले रहा था, यानी कि लंच को कंज्यूम कर रहा था। तो यहाँ पे जो हैविंग है वो पोजीशन नहीं दिखा रहा है, इसलिए इसके पीछे हम आईएनजी का यूज़ कर सकते हैं, राइट। तो इस रूल में अभी भी अगर आपको कन्फ्यूज़न है तो कोई बात नहीं, प्रेजेंट Continuous Tense के वीडियो को देखिएगा, वहाँ पे मैंने इस रूल को बहुत ही अच्छे से एक्सप्लेन किया है। अब देखिए ये जो कीवर्ड्स है सारे के सारे, ये मैंने आपको past continuous tense को पहचानने के लिए दिए हैं, लेकिन ये जो आगे वाले कीवर्ड्स हैं ना, ये सारे के सारे प्रेजेंट Continuous Tense के हैं, राइट। ये सारे के सारे कीवर्ड हैं हमारे प्रेजेंट Continuous Tense के, और ये जो पीछे वाले कीवर्ड्स हैं ये सारे के सारे हैं हमारे पास्ट इंडेफिनिट टेंस के, राइट। तो ये है प्रेजेंट कंटिन्यूअस के और ये है पास्ट इंडेफिनिट के। तो उन videos में मैंने कीवर्ड्स नहीं दिए थे, तो इन कीवर्ड्स को आप नोट डाउन कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे क्या होगा, अगर आपको सेंटेंस में इनमें से कोई एक कीवर्ड दिया है तब आप प्रेजेंट कंटिन्यूअस का यूज़ करेंगे, अगर इनमें से कोई कीवर्ड दिया है तब आप पास्ट इंडेफिनिट का यूज़ करेंगे। लेकिन अगर सेंटेंस में इनमें से एक कीवर्ड दिया है और साथ ही साथ इनमें से भी एक कीवर्ड दिया है, यानी ये दोनों के दोनों एक एक कीवर्ड अगर आपको दिख रहे हैं तब आपको पास्ट कंटिन्यूअस का यूज़ करना है, ठीक है। अगर ये भी कीवर्ड है और ये भी कीवर्ड है तब आपको past continuous tense का यूज़ करना है, तो ये आप ध्यान में रखिएगा। तो फर्स्ट एग्जाम्पल देखिए, last year he was trying to get a job this days. अब देखिए यहाँ पे आ गया लास्ट ईयर, तो इसको देख के आप क्या सोचोगे कि ये है हमारा पास्ट सिंपल टेंस। तो अगर आप यहाँ पे पास्ट सिंपल टेंस के अकॉर्डिंग वर्ब का सेकंड फॉर्म का यूज़ करोगे तो ये सेंटेंस हो जाएगा गलत, क्योंकि यहाँ पे लास्ट ईयर दिया है जिससे हमें पता चला कि ये सेंटेंस पास्ट में है। अब देखिए यहाँ पे है दिस डेज, तो दिस डेज से पता चलेगा कि ये कंटिन्यूस होना चाहिए, तो इसीलिए इसको आपको लिखना है past continuous tense में, इसलिए यहाँ पे होगा was plus I N G. Next example देखिए, यस्टरडे, जिससे हमें पता चला कि ये सेंटेंस पास्ट में है, और यहाँ पे है एट दिस मोमेंट, जिससे पता चला कि ये सेंटेंस कंटिन्यूएशन में है, इसीलिए इसको लिखेंगे हम past continuous tense में। तो यहाँ पे देखिए वॉज प्लस आई एन जी है, राइट। अगर यहाँ पे अकेला यस्टरडे दिया होता तब हम इसको लिखते पास्ट इंडेफिनिट में, यानी वर्ब की सेकंड फॉर्म यूज़ करते। अगर यहाँ पे होता सिर्फ एट दिस मोमेंट तब हम प्रेजेंट कंटिन्यूस का यूज़ करते, यानी एम इज और आर प्लस आई एन जी का यूज़ करते। तो आई होप ये आपको कीवर्ड्स का यूज़ किस तरह से होता है ये भी समझ में आया होगा।
देखिए टेंसेस के ऊपर मैंने जितने भी videos क्रिएट कर रखे हैं उसकी पूरी एक प्लेलिस्ट क्रिएट कर रही है मैंने, जिसकी लिंक आपको यहाँ पे आई बटन में दिख रही होगी। इसके अलावा नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एंड कमेंट बॉक्स में भी अवेलेबल है, तो वहाँ पे जाके आप सारे के सारे videos को देख सकते हो। तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और अगर आप नेक्स्ट videos को मिस करना नहीं चाहता है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन पे भी क्लिक कर दीजिएगा। तो मिलता है दोस्तों नेक्स्ट videos में। Thanks for watching.